नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर किशोर घिल्डियाल आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस एस्ट्रो चैनल में, जिसका नाम है KISHOR ASTROLOGY। दोस्तों, 6 अप्रैल 2019 से चैत्र शुक्ल प्रतिपदा आरंभ हो रही है और उसे हिंदू नववर्ष आरंभ माना जाता है। तो इस पोस्ट में हम आपको हिंदू नववर्ष के क्या फल होंगे या एक अगले वर्ष तक भारत में किस प्रकार से हिंदू नववर्ष का क्या फल परिणाम प्राप्त होगा, ये बताने का प्रयास कर रहे हैं। तो चैत्र शुक्ल प्रतिपदा 6 अप्रैल 2019 को परिधावी नामक संवत्सर को जन्म दे रही है और विक्रम संवत 2076 तथा शक संवत 1941 इस दिन से आरंभ माना जाएगा। दोस्तों, भारतीय ज्योतिष के आधार पर प्रत्येक नए संवत्सर में होने वाले राष्ट्रीय उत्पादन, वर्षा, फसल, महंगाई, सामाजिक राजनीतिक व्यवस्था और धार्मिक उन्नति के लिए फल कथन किए जाने की परंपरा रही है। तो ये वर्ष हिंदू नववर्ष के अनुसार किस प्रकार से भारत को फल प्रदान कर रहा है, इसके विषय में आपको इस पोस्ट में जानकारी देने का प्रयास कर रहे हैं। परिधावी नामक संवत्सर का जो शास्त्रों में उल्लेख दिया गया है, उसमें बताया गया है कि इस वर्ष फसल का उत्पादन बहुत अच्छा होता है, पर्याप्त होता है, परंतु उत्पादक या कृषक वर्ग किसी न किसी रूप से असंतुष्ट और भयभीत रहता है। ऐसा माना जा सकता है कि फसल अधिक होने के बावजूद भी किसी न किसी रूप से कारणवश कृषि वर्ग को कोई ना कोई असंतुष्टि ही प्राप्त होती है, जैसे कि फसल का नुकसान हो जाना या सरकार के द्वारा कुछ ज्यादा टैक्स लगा दिया जाना। इस तरह के परिणाम मिलने के कारण जो कृषक वर्ग रहता है या जो उत्पादक वर्ग रहता है वो असंतुष्ट ही रहता है। राजनेताओं में परस्पर तनाव रहेगा और उनमें द्वेष की भावनाएं दिखाई जाएगी, वो एक दूसरे को नीचा दिखाने का प्रयास करेंगे। राष्ट्र की उन्नति मंद गति से होगी और जनमानस हमेशा से आशंकित बना रहेगा कि सरकार कहीं कोई नई योजना या नया कोई टैक्स उन पर ना लाद दे। वर्ष के राजा दोस्तों इस वर्ष शनि बन रहे हैं, क्योंकि जैसा आप जानते हैं 6 अप्रैल 2019 को शनिवार के दिन से ये नववर्ष आरंभ हो रहा है। तो चैत्र शुक्ल प्रतिपदा शनिवार से आरंभ हो रही है, तो इसलिए इस वर्ष का राजा शनि बना है, जिससे देशवासियों को अपनी आमदनी सुनिश्चित ढंग से करनी होगी और आय की मात्रा निरंतर बनी रहे, इसमें थोड़ी सी बाधाएं उत्पन्न होंगी। रोगों में अधिकता रहेगी, पीने के पानी में संकट और पानी के दूषित होने के योग बनेंगे। सत्ता आसीन नायकों का अपना अस्तित्व बचाना बड़ा मुश्किल होगा, उनकी प्रतिष्ठा दांव पे लग जाएगी। बाहर के देशों से चोरी छुपे कई वस्तुएं आयात होंगी और इसमें कुछ बड़े लोग भी शामिल होंगे जिनका षड्यंत्र का पर्दाफाश सरकार करेगी और बड़े-बड़े दिग्गज इसमें जो है शामिल पाए जाएंगे। देश को कम से कम 3 दिशाओं, दिशाओं में सेना का सशक्तिकरण करना पड़ेगा, यानी कि इस समय सीमा पर भी हलचल बढ़ी रहेगी। 14/4/19 को मेष संक्रांति वाले दिन इतवार पड़ रहा है, तो ये दिन सूर्य का हो रहा है, जिसके लिए हम मानते हैं कि इस वर्ष के मंत्री सूर्य बने हैं। दोस्तों, यहां मैं आपको बता दूं कि राजा सूर्य होता है, तो इस वर्ष राजा शनि बने हैं और मंत्री सूर्य बन रहे हैं, तो ये दोनों विभोजित बात हो रही है, यानी विरोधग्रस्त बातें हो रही हैं। जब मंत्री सूर्य नारायण होते हैं तो सरकार की नीतियों को लेकर राजनीतिक विरोध बढ़ा रहता है। राष्ट्रनायक अपनी बुद्धि की अपेक्षा कुछ अन्य लोगों की प्रेरणा से निर्णय लेने पर बाध्य हो जाता है, यानी अपने सहयोगों से उसको निर्णय लेना पड़ता है, परंतु इस निर्णय में भी जनता की भलाई छिपी हुई होती है और इससे देश का कल्याण भी होता है। वर्षा का अनुपात कहीं पर बहुत अधिक या कहीं पर बहुत ही कम होता नजर आ रहा है। देश का तंत्र अत्यधिक सजगता के साथ अपने देश को आगे बढ़ाने के लिए प्रदर्शन करेगा।
सशेष जो बने हैं इस वर्ष, वो बने हैं मंगल, और इनके मंगल होने से, क्योंकि कर्क संक्रांति वाले दिन जो दिन होता है उसमें हम सशेष गिनते हैं, मंगलवार का दिन पड़ा है, तो मंगल होने के कारण गर्मी जो है बहुत ज्यादा पड़ने के योग बन रहे हैं। गर्मी की फसलें और उत्पादन में अधिकतर मंगल का अधिकार रहेगा, जिससे इस वर्ष बहुत ज्यादा गर्मी और तापमान बहुत ज्यादा बढ़ा रहेगा। कहीं कहीं अतिवृष्टि के योग भी बढ़ रहे हैं और कहीं कहीं अनावृष्टि के योग भी बने हैं, जिससे फसलों को भारी नुकसान होने के योग हैं। दूध और घी के बने पदार्थ जो है महंगे हो जाएंगे, कुछ बड़ी दुर्घटनाएं भी होने के योग बन रहे हैं दोस्तों। धानियस इस वर्ष के चंद्रमा बने हैं, जैसा कि आप जानते हैं धनु संक्रांति के दिन जो दिन पड़ता है वो सोमवार पड़ा है, तो उस दिन जो है चंद्रमा का दिन रहेगा, जिससे हम मान के चल रहे हैं कि दिवाली के बाद ही देश में शांति का माहौल उत्पन्न होगा, यानी उससे पहले देश में बड़ी हलचल मची रहेंगी। शीत ऋतु की फसलें बहुत अधिक मात्रा में होंगी, जिससे जनता को महंगाई से थोड़ी राहत मिलेगी, परंतु व्यवसायिक वर्ग परेशानी भी खड़ा करेगा, यानी ब्लैक मार्केटिंग भी बहुत अच्छे पैमाने पर होती दिखती है। अब बात कर लेते हैं मेघेश की। मेघेश जो है वो शनि बने हैं। जब सूर्य जो है आंध्र नक्षत्र में प्रवेश करते हैं तो उस दिन को हम मेघेश गिनते हैं। तो शनिवार का दिन है जो न्याय व्यवस्था को कुछ अलग तरीके से चलाने का प्रयास करेंगे, कोई नए तरह के फैसले देने का प्रयास करेंगे, जिससे एक वर्ष एक वर्ग जो होगा वो शनि के द्वारा बड़ा कुपित होगा और दूसरे वर्ग को शनि से बड़ा लाभ होता हुआ दिखाई देगा। कहीं कहीं बहुत सारी वर्षा होने के योग बन रहे हैं दोस्तों, और कहीं पे बिल्कुल भी वर्षा नहीं पड़ेगी, सूखा भी पड़ेगा। सरकार प्रजाहित में निर्णय लेगी, परंतु पूर्ण रूप से सफल नहीं कही नहीं कहला पाएगी। रशेष की बात करें दोस्तों तो रशेष गुरु बने हैं, जिससे फल फूल का उत्पादन उनके क्षेत्र में आ जाएगा, धर्म कर्म की वृद्धि होगी, धार्मिक गतिरोध समाप्त करने के लिए राजा और प्रजा के बीच समन्वय स्थापित हो जाएगा, यानी कि राजा प्रजा के कहने पे कुछ अच्छे डिसीजंस लेंगे, यातायात के साधन मजबूत होंगे, पशुधन संरक्षण और विकास की योजनाएं बहुत अच्छी तरीके से सिरे चढ़ती हुई नजर आती हैं। निरशेष की बात कर लें दोस्तों तो निरशेष जो है रतन जवाहरात और धातुओं पे उसका नियंत्रण रहता है, जो कि इस वर्ष मंगल ही बना है, जिससे प्रजा को प्रजा की जो है इनमें रुचि बनी रहेगी, यानी कि प्रजा रतन जवाहरात खरीदना, धातु खरीदना पसंद करेगी। जनता इनके महंगे होने के बावजूद भी इनको खूब खरीदारी करेगी, इनकी बहुत डिमांड बनी रहेगी। मसालों का उत्पादन सामान्य रहेगा, परंतु खपत अधिक होने से मूल्य में वृद्धि होती नजर आती है। फलेश शनि भी बने हैं, जिनका इस वर्ष मोटे मजबूत फलों पर अधिकार रहेगा। फल पर्याप्त मात्रा में आएंगे, लेकिन कुपोषण का शिकार भी दिखाई देंगे, यानी उनको आर्टिफिशियल तरीके से पकाया भी होगा। फलों की प्रचुरता के लिए कारण फल सस्ते तो हो जाएंगे, लेकिन ठंडे प्रदेशों से आने वाले कुछ फल जो हैं, जैसे कि आम, अनार इत्यादि पे कुछ कालाबाजारी होने के योग भी बनते दिखाई दे रहे हैं दोस्तों। धनेश की बात करें दोस्तों, धनेश जो कि देश की अर्थव्यवस्था का कंट्रोल करते हैं, वो इस वर्ष मंगल ही बने हैं और उनका अधिकार इस वर्ष अर्थशास्त्र पर रहेगा, जिससे कि बहुत तेजी से और तत्परता से डिसीजन ये बनाते हैं। तो इस वर्ष शेयर मार्केट कम से कम तीन से पांच बार बहुत तेजी से फ्लक्चुएट करेगा, जिससे काफी हलचल शेयर मार्केट में बनी रहेगी। कुछ छोटे मोटे व्यवसायों को भारी नुकसान होगा, विशेषकर जो जोखिम लेने के लिए बाजार में आए हैं, जो जोखिम लेकर बाजार में उतर रहे हैं, उनको विशेष तौर से सावधान रहने के योग बने, अन्यथा उनको भारी नुकसान होने के योग बनेंगे।
जहां तक दुर्गेश की बात करूं दोस्तों, तो दुर्गेश का भार इस वर्ष शनि के पास ही है, जो इस वर्ष के राजा भी बने हैं। तो स्पष्ट है कि सीमा पर सरकारी नियंत्रण बहुत जबरदस्त तरीके से रहेगा, जिस कारण देश की सीमाओं में अशांति को हम नकार तो नहीं सकते हैं, लेकिन सरकार कोई बहुत ठोस निर्णय लेगी और सीमाओं को सील करके रखा जाएगा, यानी देश सुरक्षित रहेगा। प्रजा के दबाव के कारण एकाध भारी फैसला निर्णय सरकार को लेना पड़ सकता है दोस्तों। तो दोस्तों ये थी आकाशीय संसद की इस वर्ष की जो भारत संवत्सर परिधावी का जो फल है वो हमने बताने का प्रयास किया आपको। यहाँ मैं आपको एक बात और बता दूं कि इस वर्ष रोहिणी जो है उसका वास तट पर हुआ है, तो इसलिए हम मान के चल रहे हैं कि जितने ज्यादा बरसात की उम्मीद है उतनी बरसात तो नहीं होगी, लेकिन फसल होने लायक या जीने लायक तो पानी अवश्य ही प्राप्त होगा। दैनिक मजदूरी और वेतन भत्ता संबंधी मजदूरों को लाभ होगा। जनता को थोड़ा कष्ट, परंतु फिर भी जनता की मांग पूरी सरकार अवश्य ही कर देगी। संवत्सर की सवारी, जैसे कि आप जानते हैं शनि राजा बने तो उनकी सवारी भैंसा होने के कारण कार कंपनियों को अपने मूल्य घटाने पड़ेंगे और कारों की बिक्री बहुत ज्यादा बढ़ेगी। मालवाहक वाहन बहुत महंगे होंगे। डीजल पेट्रोल के नाम पर हो हल्ला मस्ता ही रहेगा। घरेलू गैस की कीमत भी बढ़ेगी। राजनेताओं को राज करना इस वर्ष कतई भी आसान होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया दोस्तों कि इस वर्ष चुनाव हो रहे हैं, हालांकि स्पष्ट रूप से देखा जा रहा है कि सरकार तो पूर्व निर्धारित ही है, लेकिन फिर भी हम मान रहे हैं कि ये सरकार कोई ज्यादा ठोस अच्छे निर्णय ले पाने में सफल कामयाब नहीं रहेगी, क्योंकि इस वर्ष प्रजा जैसा चाहेगी वैसा ही होगा, क्योंकि राजा शनि बने हैं और वो जनता के कारक होते हैं। यहां मैं आपको बता दूं, भारतीय कुंडली में जो जनता के कारक चतुर्थ भाव के कारक सूर्य बनते हैं, जो कि इस वर्ष मंत्री बने हैं, और जो राजा के कारक भारतीय कुंडली में शनि बनते हैं वो इस वर्ष राजा की जगह वो राजा बने हैं। तो राजा और प्रजा का एक प्रकार का द्वंद्व नजर आ रहा है। तो यानी ये जो चुनाव हमारे भारतवर्ष में हो रहे हैं काफी कंपिटिटिव टफ रूप से देखने में आ रहे हैं, परंतु हमारा ऐसा पूर्ण विश्वास है कि जो भी सरकार आएगी वो कुछ अच्छे निर्णय लेगी। और क्योंकि ये परिधावी नामक जो संवत्सर आया है ये काफी तौर से अनुकूल तो कहा ही जा सकता है। तो दोस्तों ये थी हमारी प्रस्तुति शक संवत जो हमारा स्टार्ट हुआ है न, न, नवीन संवत्सर 2076 के विषय में हमने आपको जानकारी देने का प्रयास किया है। अब इससे अगली पोस्ट में हम आपको मेष संक्रांति के विषय में थोड़ी सी जानकारी देने का प्रयास करेंगे। आप सबने हमें सुना, आप सबका धन्यवाद। नमस्कार।